नमस्कार दोसों, आप शभी का बहुत बहुत श्वागते दोसों केशे हैं आप शभी उम्मिद करते हैं कि बगवान महावली हरुआज़ की श्रबाशी आप शभी बहुत अच्छे होंगे अपने घर में स्वस्थ होंगे दोसों आप शभी को बता दी कि आने वाले 48 घंडों का शमय आप शुबी के जुनकाल में महावली हनुमान जी लेकर आने वाले हैं दश बड़ी खुशकवरी जिनें शुन लेंगे जिनें जान लेंगे तो दोस्तों शारा परिवार खुश्यों से मिठाई बांटेंगी और घर परिवार में एशी खुश्यों के लहर दोड़ने वाली है दोस्तों जान कर शबी लोग हक्के बक्के रहने वाले हैं कि दोस्तों आप शुबी को बिता दी कि आप तो जानते हैं कि गरों की स्थिती अश्यों में आपके लिए शुबबनी होई है प्रंदों दोस्तों शादी शाद आप शिवी को बता दें कि महाबली हनुमान जी का भी अश्रवाद अब आप शिवी के कुंडली में पढ़ने वाले हैं कि दोस्तों आप शिवी को बता दें कि गले 48 गंटों के अंदर जो गरों के स्तिती बन रही है दोस्तों उन्में आपको शुवी परकार के दुश्मनों शे मुक्ति मिलने वाली है जी अदोसों और शंकटों के नीदान महाबली हनुमान जी आप शुवी के लिए बहुत बड़ी खुश कबरी लेकर आए हैं जी अदोसों तो दोस्तों हमारा आप शुवी शे बस यही विन तक देखिलेगा और जो भी बात हम बताने वाले हैं उने शुन लेगा तो दोसो महावली हर्मान जी का अशी मश्रबात उन शबी के जुनकाल में शदे पड़ेगा जिया दोस्तों स्राथिस्टों आप शबी को बता दें कि अश्र में जो भी बड़ी कुछ कपरी आपको मिलन वाली है और दोस्तों इन शबी के लिए आपको कौन से विश्यस बातों का ध्यान रखना भी अगले 48 घंडों के लिए सबसे ज़्यादा जरूरी होगा दोस्तों सभी बातें घरों के गोसर परिनमीत आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं जैने जान लेंगे तो दोस्तों आप शिवी का जीवन पूरी तरह श्रंपन हो जाएगा उश्य प्रलतों जो भी महावली हनुमान जी के शच्चे पीरभकते हैं दोस्तों वीडियो को एक प्याराश लाइक जरू किजिएगा और कमेंड बॉक्स में शच्चे मन शच्चे हिर्दे भावशी जय हनुमान जय शंकर मोजन जो लिखेगा दोस्तों महावली हनुमान जी का शिवी मश्रवाद आप शिवी को प्राप्त होगा जिवनकाल के शारी कष्ट देरे देरे शिमापत हो दे जाएंगी जिया दोस्तों बात करते हैं शुरूवात करते ही भगवान शरीकिष्ण के एक बहुत अच् और जीवन को केश्व जीना है यह हमें श्रीमत भागवत गीता शिखाती है और दोस्तों श्रीमत भागवत गीता में यह फी लिखा है कि इश्वर रिंसान से बहुत प्यार करता है और उनकी अंतरात्मा पर बार बार दस्तक देता है उसकी आत्मा को जागरित करने के लिए प्रंतु कोई तक्दिर वाला ही दिल की आवाज को शुन पाता है जिनके भी अच्छे कर्म जिनके भी अच्छे नेत्रुत होते ही वही भगवान के इस नेत्रुत को शमझ पाते ही भगवान के इस अश्पर्ष को शमझ पाते ही जियाँ दोसों तो दोसों भगवान श्रीकिष्ण का या परम ग्यांगर आपको अच्छा लगा हो सच्छा लगा हो तो दोसों वीडियो को एक प्याराशा लाइक जरू किजीगा और इनके लिए कमेंट बॉक्ष्ण लिख दे जैई श्रीकिष्णा राधी राधी दोसों निश्रवी की महत पुन जान कर देंगे तो दोसों अंत तक ध्याश दिखिएगा तो आई दोसों बात करते हैं पूरे विस्तार्शी दोसों यश्र में कोई भूमे शमदी घरित परोफ्त का काम शंपन हो शकता है धर्म कर्म शंबंदी कारियों में भी आपकी विसे से समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त युगदान समाज में भी आपका मांशमान और फिर जट परितिष्टा में भी बड़ोतरी करने वाले हैं दोस्तों यश्वार्त युष्वार्त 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 युष् रहेगा और इसको प्रान दोस्तों यश्में आपके लिए समय होंगे आपको बता दें किसी के भी शाथ मिल जुनकर काम करना आपके लिए मुश्किल हो शकता है दोस्तों यश्में आप अपने विचारों पर अड़े रहने के वज़शे किसी के शाथ भी आपका एकमत नहीं ह हो शकती है यश्में आपको धहरे रखने की आवश्क्ता होंगी और इसको प्रान दोस्तों यश्में आपके लिए समय होंगे आपको बता दें कि दोस्तों आपकी राश्ची के लिए जो समय होंगे जो ग्रह हिस्तिति होंगे यश्में बहुत ही उत्तम समय होगा बहुत ही जिक्रह हिस्तिती होंगी दोस्तों इसमें बता दें कि आपकी योगताव फिर छमता खुलकर लोगों के शामने जाहिर होने वाली है दोस्तों विद्यार्थियों को केरिया शमंदी कीशी शमच्या का समधान भी यह मिलेगा आप अपनी किसी कमजोरी पर विजय भी यह में समय होगा तो दोस्तों यह में और अपने कारें की अपने ध्यानयों को खेंद ह किकी तो यश्रम विजना को स्थेगित रखें क्योंकि दोस्तों इनमें आपको लाब की तती नहीं होगी और इसके प्राण दोस्तों यह आपके लिए उसे मुंगे आपको बता दें कि दोस्तों यदि आप काम नए तरीके से शुरू करना चाहते हैं तो उश्य शमद्द निरले लेने लिए मन चाहे रिजल्ट पाना आशान होगा और इसको ब्राहन दोस्तों यह आपके लिए जय से मौंगे आपको बता दें कि दोस्तों यह इमोशनल होने के बजाए चतुराई वा फिर विर्यक्षे आपको काम लेना चाहिए दोस्तों विवाक्त से लिया हुआ काम आपके भी और आपक्षमिय होगा दोस्तो आपको बढ़ाँए कि किसी इस्तिदार्स्य शमदी सुब्समचार भी सुननरे से आपका मन इश्मी पर्षम रहेगा दोस्तों बटवारानगी कई चौनीतनीर कौई च्ना घलत हो चकती है इसलिए दोस्तों यह इस पर पुनर विचार आ अत्य अधिक गुश्टा आपके लिए यश्मी आपके श्वास्त और आपके कारेयों के हानी का कारण बरंड चुकता है इसलिए दोस्तों यश्मी आपको ध्यरी बना कर रखना चाहिए और इसको बना दोस्तों ये ये अपको समय होगे आपको कई शारी बातों की चिंता होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावव में रखकर प्रिज्टि का हल रुणने की आप कोशिश करें और रेश में आप अच्छी हल भी डून पाएंगे और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए जम्रूंगे आपको बता दें कि आपका संतुलित diverse रखता है राज की मामलों में भी क्येश मरदी स्टियां आपके पक्ष में रहेंगी शाति दोस्तों दूसरों के मामले में हस्पेक्श ना करें अकारण ही लोग आपके खिलाप हो जाएंगे इस बात क आपको ध्यान शादी दोस्तों आप जो है शमे अपनी आर्थिक स्थिति काभी ध्यान रखें किसी भी कारे में विर्थी पेशा खर्चना करें ये आपके लिए बैतर होगी आपके लिए उसे महोंगे आपको बता दें कि दोस्तों आप शम्मदित सभी बातों में संदुलन बारायर रखने क आपके जो कोशिज होंगी ये शमे सफल होगी फिर भी दोस्तों विचारों में शकारतमकता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यान तावशकता होगी फिलाल दोस्तों परिस्ति कटिन नहीं है लेकिन दोस्तों ये उतना आशान भी नहीं है शमस्याओं की तरफ अधिक ध्य में जन सब परकों का दाइरा अधिक विस्तित होगा परन्तु अभी वह इपारी गद्यों का गंपिरता वह फिर भारी की शेम लेकर करना आपके जरूरी होगा दोस्तों शिनियर्स लोगों के साथ सम्मन्द खराब नो करें तथा बदलते परिवेश में अभी लाप की उतन यह में बहतर भी रहेंगी कुछ हलकी फुलकी प्रिशानियां तो आएंगी पर दोस्तों समय रहते उनका हल भी निकलेगा नई प्रॉप्टी और नए लोगों से ववायर करते श्मी आपको यह में सचीत रहना चाहिए दोस्तों शादे करमचारियों की गतिद्यों पर भी यह में आपको नजर रखना चाहिए और इसको प्रांदे श्मी आपकी विशाय के लिए समय होंगे आपके केरियर के लिए समय होंगे दोस्तों आपको बदा दें की यह में पर वावशाली व्यक्तियों के शाहत अपने शमंदों को और अधिक मज़ुत करें यह शमंद्ध आपके तरक्की फाइदमन शाबित कराने वाले हैं। शाथी पदनते के भी योग बन रहे हैं। आपके पारिवरिक जीवन के लिया शे अचा रहेगा। प्रेम शुमनों में गलत फिर्मिया उत्पन हो शकती है। इन्हें अपने काम पर हावी नौ होने दें। यह आपके लिए बैतर होगी। और इसको प्राहत दोस्तों यह मगर आपके स्वास्त के लिए बैतर होगी। और इसको प्राहत दोस्तों यह में कुछ सुष्ती और आलाश भी आपके उपर हावी रहेगी। यह में आपको वहान भी शावधनी प्रोग चलाना चाहिए। चोट आदी लगने की शभाना भी यह में बन रही है। और इसको प्राहत दोस्तों में बुरी आतों तो था बुरी स्रंगत से आपको दूरी बनाकर रखना चाहिए।